हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं अभिजीत और आप सबको फिर से एक बार स्वागत करता हूं Finance Jankari यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना क्रेडिट स्कोर को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। दोस्तों आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो पहले दोस्तों लोन या क्रेडिट कार्ड लिया था लेकिन उसका जो पेमेंट है वो नहीं किया, तो ड्यू के वजह से दोस्तों हो सकता है कि आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो डाउन हो गया होगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपना क्रेडिट स्कोर को ठीक कर सकते हैं और उसको फिर से इंप्रूव कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे ऐसे न्यू बंदे होंगे जो अभी रिसेंटली लोन लिया है या दोस्तों क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया है। तो दोस्तों आपको कैसे अपना CIBIL स्कोर को मेंटेन करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आप ऐसा गलती मत कीजिए। जो जो चीजें करने से दोस्तों आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो डाउन हो सकता है। दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करें banking, finance and investment related info पाने के लिए। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तीन पॉइंट बताने वाला हूँ। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों, एक गुड क्रेडिट स्कोर होने का क्या क्या बेनिफिट्स है। दोस्तों सेकंड पॉइंट, आपको कैसे अच्छा क्रेडिट स्कोर मेंटेन करना है। और दोस्तों थर्ड पॉइंट मैं आपको बताऊंगा अपना क्रेडिट स्कोर को कैसे इंप्रूव करना है। तो दोस्तों चलिए एक एक करके बात करते हैं। तो दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं five benefits of a good credit या CIBIL स्कोर। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला बेनिफिट्स, अगर आप ऑलरेडी किसी अकाउंट दोस्तों किसी भी बैंक का आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको अपग्रेड मिल सकता है, मतलब आपका कार्ड का जो वेरिएंट है उसके अपर वाला वेरिएंट आपको मिल सकता है। दूसरा बेनिफिट दोस्तों, आपका जो क्रेडिट कार्ड का लिमिट है, मान के चलिए कि आपका क्रेडिट कार्ड का लिमिट एक लाख है तो वो लिमिट भी यहाँ पे इंक्रीज हो सकता है, जो कि दोस्तों कितनी भी हो सकता है, दो लाख, चार लाख, पाँच लाख, ये डिपेंड करता है आपका क्रेडिट स्कोर के ऊपर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थर्ड चीज़ है जो बेनिफिट्स मिल जाता है वो है दोस्तों get unsecured loan with faster processing. इसका मतलब क्या है कि आपको प्री अप्रूव्ड लोन भी जो अनसिक्योर्ड होता है, मतलब उसमें आपको कोई भी चीज़ें मतलब आपको सिक्योरिटी के रखना नहीं पड़ता है, आपको इंस्टेंट दोस्तों लो, लोन मिल जाता है। वो भी आपको तभी मिलेगा जब आप दोस्तों गुड सिबिल मेंटेन करेंगे। दोस्तों यहाँ पे जो फोर्थ बेनिफिट्स है वो है आपको यहाँ पे लोअर इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा किसी भी लोन पे, क्योंकि दोस्तों आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो अच्छा है, इस बेसिस पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद pre approved zero documentation loan, ये भी आपके लिए क्या होता है कि मान के चलिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंटेशन करने की जरूरत नहीं है, आपके अकाउंट के साथ ऑलरेडी प्री अप्रूव्ड बहुत सारे लोन होते हैं, जैसे एच डी एफ सी में भी लोन होते हैं, एस बी आई में भी होते हैं, एक्सिस में भी होते हैं, आई सी आई सी आई में भी होते हैं, ऑलमोस्ट सारे बैंक में दोस्तों अभी pre approved zero documentation loan मिलता है। तो ये सारे बेनिफिट्स है अगर आपके पास एक अच्छा CIBIL स्कोर होगा। मैंने दोस्तों आपको पहले वीडियो में बताया था कि दोस्तों अच्छा CIBIL स्कोर किसको माना जाता है, 750 प्लस, 750 प्लस अगर आपका CIBIL स्कोर है तो आपके लिए दोस्तों वो CIBIL स्कोर बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है, ठीक है। सो चलिए अभी हम बात करते हैं कि आप अगर CIBIL स्कोर आपके पास हो तो गया जनरेट, लेकिन उसको आपको कैसे मेंटेन करना है। अगर आप उसको गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो आपका जो CIBIL स्कोर है दोस्तों वो डाउन हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों मैं तीन पॉइंट बताता हूँ, ये तीन पॉइंट आपको हमेशा ध्यान रखना है जब भी आप अपना क्रेडिट कार्ड को यूज़ करें। सबसे पहले दोस्तों आपका क्रेडिट कार्ड से कोई भी अपने ईएमआई में कुछ भी चीज़ें परचेस किया या दोस्तों आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी पेमेंट किया तो उसका दोस्तों जो ड्यू है वो ऑन टाइम में पे कर दीजिए। Always pay your EMI and credit card due on time.
आपको रेगुलर पेमेंट करना है, उससे दोस्तों आपका जो CIBIL स्कोर है वो इंक्रीज होता है। आपको कभी भी मिनिमम अमाउंट ड्यू पेमेंट नहीं करना है। दोस्तों आप क्रेडिट कार्ड अगर यूज़र है तो आपको पता होगा दोस्तों आपके स्टेटमेंट जब बन के आते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे अलग अलग टाइप की दोस्तों ड्यू दिखाता है। तो दोस्तों एक होता है मिनिमम ड्यू, मतलब आपको एक मिनिमम अमाउंट पे करना है, बाकी अमाउंट आप बाद में भी दे सकते हैं। और एक होता है दोस्तों टोटल अमाउंट। तो आप हमेशा कोशिश करें आपका जो टोटल अमाउंट है, मतलब जो पूरा अमाउंट उसको आप यहाँ पे पे कर दीजिए, ना कि मिनिमम अमाउंट, ठीक है। जो सेकंड पॉइंट दोस्तों, avoid existing 50% of your credit card limit. इसका मतलब क्या है, मान के चलिए कि आपका क्रेडिट कार्ड का जो लिमिट है दोस्तों वो है 1 लाख, ठीक है। तो आपको कभी भी उस कार्ड से पचास हज़ार से ज़्यादा का लिमिट आपको यूज़ नहीं करना है। आप सोच रहे होंगे कि मेरे पास तो 1 लाख का क्रेडिट कार्ड है तो मैं जितना चाहूँ उतना यूज़ कर सकता हूँ 1 लाख तक, कर तो सकते हैं दोस्तों, लेकिन ये आपका CIBIL स्कोर पे इफेक्ट पड़ता है। ये कैसे इफेक्ट पड़ता है मैं आपको और एक ट्रिक्स दिखाता हूँ तो वहाँ पे आपको समझ में आएगा। जैसे कि देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड, यहाँ पे एक आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड है, तो आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड में यहाँ पे देख सकते हैं अवेलेबल 28%। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं 70% के आसपास यूज हो चुका है, ठीक है। और मैं जो इसका इंपैक्ट आप ऊपर में देख सकते हैं हाई, मतलब क्या है कि अगर दोस्तों आप ज़्यादा इसमें यूज़ करेंगे, मतलब आपका जो लिमिट है उसके आसपास यूज़ करेंगे, मतलब 50% से ज़्यादा यूज़ करेंगे, तो उसमें दोस्तों आपका जो सिबिल है उस पर हाई इंपैक्ट पड़ता है, उसके वजह से आपका CIBIL स्कोर डाउन हो सकता है। इसलिए आप हमेशा कोशिश करें आपका क्रेडिट कार्ड का जितनी भी लिमिट है उसका 50% आप हमेशा यूज़ करें। उसके बाद दोस्तों थर्ड टिप ये है कि एक good diversified credit bureau history. इसका मतलब क्या है कि दोस्तों आपका जितनी भी लोन है, मान के चलिए आपका कोई सिक्योर्ड लोन है, अनसिक्योर्ड लोन है और कोई शॉर्ट टाइम का आपने लोन ले रखा है, तो उन सारे दोस्तों जो भी लोन या जो भी क्रेडिट कार्ड आपने ले रखा है तो उसका जो पहले हिस्ट्री, मतलब जो पास्ट हिस्ट्री है वो यहाँ पे मैटर करता है। अगर आप पास्ट हिस्ट्री अच्छे से मेंटेन करते हो, आपका जो भी लोन है वो सक्सेसफुली क्लोज हो जाता है, तो उसमें भी दोस्तों एक आपको प्लस पॉइंट मिलता है। यहाँ पे दोस्तों आपका जो CIBIL स्कोर है वो मेंटेन भी रहता है और ये दोस्तों डेट बाय डेट, मतलब ये एक महीने के छोड़ छोड़ के दोस्तों यहाँ पे अपडेट होते रहता है। जैसे सिबिल में दोस्तों हर महीने का 15 तारीख को इसमें अपडेट होता है, तो ऐसे करके आपका जो सिबिल है वो इंप्रूव भी होगा और ये मेंटेन भी रहेगा, ठीक है। सो दोस्तों चलिए अभी हम बात करते हैं आपको कैसे अपना CIBIL स्कोर को इंप्रूव करना है। ये मेन पॉइंट है आज के वीडियो का। सो मैंने ये वीडियो इसीलिए बनाया था, बाकी सारे पॉइंट भी मैंने आपको अच्छे से क्लियर कर दिया ताकि आपका दोस्तों इसके रिलेटेड कोई भी डाउट्स ना हो। अगर फिर भी आपके कोई भी मन में डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो चलिए अभी हम बात करते हैं how to improve your credit score. दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आपका जो ड्यूज़ है और जो ईएमआई है इसको हमेशा आपको ऑन टाइम पे पेमेंट करना है। और सबसे बड़ी बात, अगर दोस्तों आपका सिबिल में कोई भी नेगेटिव हिस्ट्री क्रिएट हुआ है, मान के चले कि आपने पहले कोई लोन लिया था या आपने क्रेडिट कार्ड से कोई चीज़ का पेमेंट करा था लेकिन उसका दोस्तों आपने ड्यू जो था वो क्लियर नहीं करा था, वो उसी जगह पे है, तो दोस्तों इस केस में आपका CIBIL स्कोर कभी इंप्रूव नहीं होगा। तो आपको हमेशा मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले दोस्तों अगर आपके पास लोन है तो आप बैंक में जाइए, उसको सेटल कीजिए। अगर आपके पास उतना पैसा नहीं है बैंक में दोस्तों इंटरेस्ट के साथ पे करने का, तो आप बैंक में जाइए, बैंक में दोस्तों सेटल होता है। ये एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मान के चले कि आपने क्रेडिट कार्ड से दोस्तों कोई भी चीज़ें परचेस की है या दोस्तों आपने कोई लोन ले रखा ऑलरेडी, उसको आप दोस्तों मतलब पेमेंट नहीं कर पा रहे, तो उस केस में दोस्तों एक चीज़ होता है जिसको कहते हैं सेटलमेंट। सेटलमेंट का मतलब क्या होता है कि बैंक ने आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट दिया है इतने परसेंट इंटरेस्ट रेट पे, लेकिन आप वो दोस्तों सेम चीज़ों को फॉलो करके आप इंटरेस्ट रेट को नहीं चुका सकते। तो इसमें क्या होता है, कॉम्प्रोमाइजेशन हो जाता है, मतलब बैंक भी आपको कुछ डिस्काउंट दे देता है, बाकी पैसा आपको देना होता है, मतलब पूरा पैसा आपको नहीं लगता है। तो ऐसे करके दोस्तों आप सेटलमेंट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा आपका जो ड्यूज़ और जो ई एम आई का जो भी चीज़ें आप यहाँ पे ड्यू रखा था ना, तो सारे आपका क्लियर हो जाएगा। उससे क्या होगा आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो यहाँ पे इंप्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों maintain a balance between secured and unsecured loan. इसका मतलब क्या है, मान के चले दोस्तों आपके पास कोई एक मॉर्टेज लोन है। मॉर्टेज लोन का मतलब क्या है, ठीक है दोस्तों, इसका मतलब यह है कि आपने कोई भी चीज़ें सिक्योरिटी में, जैसे म्यूचुअल फंड हो गया, आप अपना कार को सिक्योरिटी में रख के, या दोस्तों आप अपना प्लॉट प्रॉपर्टी को सिक्योरिटी रख के दोस्तों आपने कोई लोन लिया, वो होता है सिक्योर्ड लोन। सिक्योर्ड लोन और अनसिक्योर्ड लोन के बारे में भी मैं आपको आने वाले टाइम पे बताऊंगा, उस टाइम पे मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा क्या होता है सिक्योर्ड लोन और क्या होता है अनसिक्योर्ड लोन, ओके। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो सिक्योर्ड लोन और जो अनसिक्योर्ड लोन है तो वो दोनों का दोस्तों आपको मेंटेन करना, मतलब ऐसा नहीं कि अनसिक्योर्ड लोन आपने बहुत ज़्यादा ले लिया और सिक्योर्ड लोन आपने बहुत कम रखा, तो इससे भी इफेक्ट होता है। तो इसलिए दोस्तों आपको अगर इंप्रूव करना है ना तो दोनों का मेंटेन कीजिए अच्छे से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों do not use your credit card to its maximum limits. Same चीज़ें दोस्तों मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपका क्रेडिट कार्ड एक लाख का है अमाउंट का, तो उसमें दोस्तों आप मैक्सिमम, मैं तो आपको पर्सनली दोस्तों रिकमेंड करूँगा कि तीस से लेकर चालीस percent, thirty to forty percent आप अपना क्रेडिट कार्ड का लिमिट को यूज़ कीजिए, इससे आपका CIBIL Score बढ़ता है। अगर आप फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो उसमें दोस्तों आपको उतना बढ़ेगा नहीं और ऊपर से दोस्तों वो डाउन होने का जो ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसलिए आप हमेशा कोशिश करें thirty to forty percent of your credit card limit आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक मेन जो सबसे बड़ा दोस्तों यहाँ पे एक डाउन पॉइंट आता है, आप लोग जो करते हैं ना, मान के चलिए कि आपने तो पहले से मतलब आपका जो CIBIL है उसको डाउन कर रखा किसी वजह से, मान के चलिए आप कोई लोन लिया था या दोस्तों आपके पास क्रेडिट कार्ड था, आप उसका बिल पे नहीं किया, वो क्या करते हैं आप लोग कि दोस्तों आप फिर से दोस्तों मल्टीपल इंक्वायरी करने लग जाते हैं, मतलब लोन के लिए आप अप्लाई करने लग जाते हैं दोस्तों, क्रेडिट कार्ड के लिए आप अप्लाई करने लग जाते हैं। अभी तो सारे प्रोसेस दोस्तों ऑनलाइन होते हैं, तो आप लोग ऑनलाइन में बहुत सारे इंक्वायरी कर देते हैं। आपको ये पता नहीं होता दोस्तों कि आपका जो ये इंक्वायरी ये CIBIL Score में मतलब यहाँ पे इंपैक्ट पड़ता है, कैसे इंपैक्ट पड़ता है मैं आपको बताता हूँ। मान के चलिए दोस्तों, मैं एक आपको एग्जांपल देके बता रहा हूँ, मान के चलिए कि आपका H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, लेकिन आपने H D F C bank का क्रेडिट कार्ड का जो ड्यू था उसको आपने पे नहीं किया, वैसे छोड़ दिया, जिसकी वजह से आपका CIBIL डाउन हुआ था। अब आपने दोस्तों सोचा कि चलो मैं दूसरा बैंक में ट्राई करके देखता हूँ, तो आपने एग्जाम्पल ले लिया कि आपने दोस्तों एक्सिस में ट्राई किया, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया, तो वहाँ पे क्या दोस्तों आपको लगता है कि बैंक वाले चेक नहीं करता आपका CIBIL हिस्ट्री, आपको ऐसे दे देगा। वो लोग क्या करते हैं दोस्तों, जब भी आप अप्लाई करते हैं ना तो आपका जो CIBIL Score है इसके लिए ब्यूरोस होते हैं, जैसे मान के चलिए CIBIL हो गया, एक्सपेरियन हो गया, ऐसे करके बहुत सारे अलग अलग क्रेडिट ब्यूरोस होते हैं जो दोस्तों क्रेडिट कार्ड को मेंटेन करता है। तो हमेशा दोस्तों बैंक आपको कोई भी कार्ड या दोस्तों कोई भी लोन प्रोवाइड करने से पहले आपका CIBIL का इंक्वायरी करते हैं, मतलब आपका CIBIL Score कैसा है, आपने कोई पहले दोस्तों ड्यू किया हुआ है या कोई गलत किया है या कि नहीं, ये सारे चेक करने के लिए हमेशा आपको कोई भी क्रेडिट कार्ड या दोस्तों लोन देने के लिए आपसे सबसे पहले आपका जो CIBIL Score है ये इंक्वायरी होता है।
इसी को कहते हैं इंक्वायरी। अगर आप ज़्यादा अप्लाई करेंगे तो आपका ज़्यादा इंक्वायरी होगा, जिससे दोस्तों आपका CIBIL Score का इफेक्ट पड़ेगा और आपका CIBIL Score फिर से डाउन हो जाएगा। तो अगर आपको इंप्रूव करना है तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि आप एक महीने के अंदर एक से दो बैंक मैक्सिमम अप्लाई कीजिए, उससे ज़्यादा आप अप्लाई मत कीजिए। अगर आप किसी सेम बैंक में दोस्तों आज अप्लाई किया तो आप छः महीने बाद जाके उसमें अप्लाई कीजिए, ना कि दोस्तों आज अप्लाई किया कल रिजेक्ट हुआ फिर दोस्तों अगले दिन आप जाके इसमें अप्लाई कर दिया, तो ऐसा बिल्कुल भी ना कीजिए। आप जितना कम दोस्तों इंक्वायरी करेंगे लोन और ऐप दोस्तों क्रेडिट कार्ड के बारे में, तो उतना दोस्तों आपका जो CIBIL Score है वो धीरे धीरे इंप्रूव होगा। दोस्तों CIBIL Score वो क्रेडिट स्कोर और एक्सपीरियन स्कोर, जितना भी स्कोर है दोस्तों, कभी भी स्कोर एक दिन में इंप्रूव नहीं होता। आप हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, इसके लिए टाइम लगता है। जब CIBIL Score गिरता है मतलब डाउन आता है तो बहुत जल्दी डाउन आता है, लेकिन जब आपको CIBIL Score इंप्रूव करने की बात आती है तो बहुत स्लोली इंप्रूव होता है। होगा दोस्तों इंप्रूव, ये सारे पॉइंट को आपको फॉलो करना है, लेकिन दोस्तों एकदम से नहीं होगा, मैं आपको हमेशा दोस्तों फिर से बता रहा हूँ। और दोस्तों उसके बाद do not borrow multiple loan in short term of duration. इसका मतलब क्या है, मान के चले कि आप बहुत ज़्यादा लोन ले लिया शॉर्ट टाइम के अंदर, मान के चले कि एक महीने के अंदर आप चार से पाँच लोन और एक दो क्रेडिट कार्ड ले लिया, इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो CIBIL Score है उसमें दोस्तों इम्पैक्ट हाई पड़ेगा। इसका क्यों दोस्तों पड़ेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मान के चलिए कि आप सेम मतलब एक ही महीने के अंदर आप चार पाँच शॉर्ट टाइम पे लोन ले लिया, ऊपर से दोस्तों आपने क्रेडिट कार्ड ले लिया, तो क्या हुआ आपके पास दोस्तों जो डेप्ट है, ठीक है, मतलब आप क्या उधारी में डूब गया है, तो वो आप जितना ज़्यादा डेप्ट लेंगे उतना आपका क्रेडिट स्कोर में इफेक्ट पड़ेगा। हमेशा आप कोशिश करिए दोस्तों अच्छा ज़िंदगी जिए, आप हमेशा ज़्यादा कोशिश करके ज़्यादा से ज़्यादा लोन और ये डेप्ट वाला जो चीज़ है ना इसको हमेशा इग्नोर करने की कोशिश करें। अगर आप एक बार दोस्तों लोन और क्रेडिट कार्ड के जाल में फंस जाएंगे तो इससे निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। मुझे पता है आप लोगों से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ऑलरेडी इस जाल में फंस चुके हैं, लेकिन आप जो ऑलरेडी दोस्तों नहीं फंसे उनको मैं बता रहा हूँ कि आप कभी भी दोस्तों एक ही टाइम पे ज़्यादा आप लोन के लिए अप्लाई भी ना कीजिए, ना दोस्तों लीजिए। इससे भी आपका एक तो दोस्तों यहाँ पे CIBIL Score में इफेक्ट पड़ता है, इसके इंप्रूव तो होगा ही नहीं, आपका फिर से घट जाएगा। तो आप ये दोस्तों हमेशा ध्यान में रखें, जब भी आप लोन ले एक से दो लोन मैक्सिमम लीजिए एक दो साल के अंदर, ठीक है। ज़्यादा लोन आप कभी भी अप्लाई मत कीजिए और ना लीजिए, ठीक है। उसके बाद आता है दोस्तों सिक्स पॉइंट और हमारा last point, always avail longer tenure of repayment and try to pay the part payment of time. इसका मतलब क्या है दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो दोस्तों क्या करते हैं, मान के चलिए मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि कोई भी बंदा एक दस लाख का लोन ले लेता है बैंक से, वो क्या सोचता है कि मुझे तो अगर मैं ज़्यादा टाइम के लिए लूँगा, मतलब पीरियड कितने टाइम के लिए आपको लोन लेना, मान के चलिए कि आप दस, दस लाख का मैंने अपने लोन लिया है, ठीक है, तो आप उसको दोस्तों दस साल के लिए लेना चाहते हैं, तो उसका मतलब क्या है कि दस साल में आपको जो इंटरेस्ट है वो भी दोगुना हो जाए, मतलब आपका दस लाख का आपको पे करना है बीस लाख। तो बहुत सारे लोग क्या दिमाग लगाते हैं ना कि अभी तो मैं इतना बढ़ जाएगा तो उससे अच्छा तो मैं दो तीन साल का ले लेता हूँ तो मुझे उतना इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। लेकिन ये आपका गलत मतलब आप देखिए, अगर आपको लोन की ज़रूरत ही नहीं है तो दोस्तों आप मत लीजिए। अगर आपका लोन का ज़रूरत है इसका मतलब आपके पास पैसा नहीं है, तो अगर आप शॉर्ट टाइम के लिए दोस्तों लोन लेंगे, मतलब शॉर्ट ड्यूरेशन में आप लोन लेंगे, मान के चलिए एक साल दो साल या तीन साल, तो इसमें क्या होगा, आप दस लाख का लोन लिया तो आपका ई एम आई इसमें इंक्रीज हो जाएगा ना। ई एम आई का मतलब क्या होता है, ईएमआई का मतलब ही तो वही होता है कि आपको मंथली कितना पे करना है। अगर आप शॉर्ट टर्म मतलब कम टाइम के लिए लेंगे तो वहाँ पे आपका ईएमआई बढ़ जाएगा, जो कि आप पे नहीं कर पाएंगे। इससे क्या होगा, आपका जो पेमेंट है वो डिफॉल्ट हो जाएगा। इससे फिर से आपका जो क्रेडिट स्कोर है इसमें इफेक्ट पड़ेगा और आपका क्रेडिट स्कोर इंप्रूव तो होगा ही नहीं, फिर से घट जाएगा। इसलिए आप हमेशा कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम के लिए आप लोन लीजिए, ताकि दोस्तों आप जो ईएमआई है उसको सही से ऑन टाइम पे पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा ईएमआई में दोस्तों ले लेंगे तो दोस्तों आप जब ईएमआई देने की बारी आएंगी तो उस टाइम पे आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, तो आपका जो पेमेंट है वो मिस हो जाएगा और आपको डिफॉल्टर घोषित किया जाएगा। इससे दोस्तों क्या होगा, आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो इससे इंप्रूव होगा नहीं। तो इसलिए आप ये जो छः पॉइंट है दोस्तों, ये सबसे घुमा फिरा के सारे मिला के यही मेन पॉइंट है। आपको ये छः पॉइंट हमेशा दोस्तों आपको याद रखना है।
सो, दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि आपका क्रेडिट स्कोर को कैसे इंप्रूव करना है। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए या दोस्तों कोई भी डाउट है आपके मन में तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करता हूँ। और दोस्तों ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब करें और दोस्तों जो पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो दोस्तों एक लाइक जरूर कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आप सबके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ बहुत जल्दी नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।